तो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी चना दाल और torai की। ये चना दाल और torai बनाएंगे कढ़ाई में और बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। कुकर में जल्दी तो बन जाती है, पर कढ़ाई जितनी स्वादिष्ट नहीं बन पाती। तो देर किस बात की दोस्तों, चलिए बनाते हैं। Namaskar doston, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ तोरी चना दाल सब्जी। मेरी ये recipe pasand aaye तो video को like Karen, share Karen और channel को subscribe Karen, BEL icon जरूर प्रेस करें। यहाँ पे देखिए मैंने लिया है turai, इसे झिंगली भी बोलते हैं। आप क्या है इसे क्या बोलते हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। और ये 500 ग्राम है। अब हम सबसे पहले इसे अच्छे से धो लिए हैं। उसके बाद हम इस तरीके से इसके छिलके को उतार देंगे। इसका छिलका अच्छा नहीं होता टेस्ट में, आप इसे मत रखिएगा, इसे ज़रूर उतार दीजिएगा। तो देखिए इस तरीके से छिलके को हम निकाल देंगे छिलके, और सारी torai हम इसी तरीके से छिल लेंगे और इसे कट कर लेंगे। बहुत नरम होती है और बहुत जल्दी पक के तैयार हो जाती है। तो आप जैसे चाहें उस हिसाब से आप कट कर सकते हैं। थोड़े बड़े पीसों में भी कट करेंगे तभी ये अच्छे से गल जाएगी। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से सारे torai को कट कर लिया है और मैंने पहले ही इसे बहुत अच्छे से वॉश किया था, तो मैं दोबारा से इसे धोऊंगी नहीं। आप चाहें तो दोबारा भी इसे धो सकते हैं। दोबारा धोने से दोस्तों बहुत सारा पानी हो जाता है, फिर वो जल्दी से पकता नहीं है। यहाँ पे मैंने चना दाल ली है और ये चना दाल मैंने एक घंटे पहले ही भिगा के रख दी थी। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ और कढ़ाई में डालते हैं वन टेबल स्पून सरसों का तेल। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जीरा और जीरे को चटकने देंगे। उसके बाद एक बड़े स्लाइस में कटी हुई प्याज और तीन चार हरी मिर्चें, दोनों को एक साथ ही मैंने तेल में डाल दिया है। जब जीरा चटकने लगे तभी डालिएगा और इसे डाल के दोस्तों अच्छे से भुनना है, जब तक कि इसका कलर हल्का चेंज ना होने लगे तब तक भुनना है। मैंने बीच में थोड़ा सा हींग डाला है। हींग इस तरीके से डालते हैं तो सारे सब्जी में इसका खुशबू स्वाद बना रहता है। पहले डाल देते हैं तो हींग जल जाती है, यानी जब जीरा डालते हैं उस टाइम हींग डालेंगे तो हींग जल जाएगी, उसका टेस्ट नहीं आएगा सब्जी में। तो इसलिए प्याज को भूनते समय हम डाल देंगे और प्याज को इस तरीके से चलाते हुए भुनेंगे ताकि प्याज जले नहीं और प्याज अच्छे से फ्राई होके तैयार हो। तो आप देख पा रहे होंगे अब इसका कलर एकदम से चेंज होने लगा है और ये पक गई है प्याज, थोड़ी सी हल्की पिंक कलर की दिख रही होगी आपको वीडियो में। तो बस हमें इतना ही इस प्याज को भुनना है और अब हमारी प्याज बिल्कुल परफेक्ट भुन के तैयार है। तो अब हम थोड़ा सा डालेंगे इसमें मसाले। तो सबसे पहले हल्दी पाउडर थोड़ा सा डाल रही हूँ मैं। उसके बाद कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ। ये लाल मिर्च नहीं है क्योंकि मैंने हरी मिर्च डाली थी इसलिए मैंने लाल मिर्च नहीं डाली है। उसके बाद हम एक चम्मच भर के सब्जी मसाला डाल रहे हैं। सब्जी मसाले में गरम मसाला, धनिया पाउडर और सारी चीज़ें होती हैं। तो सब्जी मसाला डालने के बाद बाकी कुछ डालने की ज़रूरत नहीं होती है। अब मैंने एक बार चला लिया है। तीस सेकेंड पकाने के बाद थोड़ा सा पानी डाल दिया है। पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे जो मसाले हैं इस तरीके से मैंने मिक्स कर लिया है। उसके बाद एक बड़े साइज़ का टमाटर मैंने बारीक कट करके लिया है। सब्जी में खट्टेपन के लिए आप चाहें तो टमाटर के जगह पे इमली का रस डाल सकते हैं।
और इसे डालने के बाद हम अच्छे से इसे चला लेंगे और अब हम डालेंगे नमक, क्योंकि अभी तक मैंने नमक का यूज़ नहीं किया है। टमाटर को गलाने के लिए भी नमक चाहिए और मसालों में एक अच्छा सा स्वाद आएगा नमक को डाल देंगे तो। नमक डाल के अच्छे से इसमें मिला लेंगे दोस्तों। तो ये देखिए सारी चीज़ों को हमने मिला लिया है और अभी भी इसमें ढेर सारा पानी है तो ये जलेगा नहीं। मसाले बहुत अच्छे से पक के तैयार हुए हैं। मैंने लो फ्लेम पे करके थोड़ी देर तक ढक दिया था इसे, ताकि ये मसाले अच्छे से पक जाएं और जो टमाटर हमने डाला है वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब हम ढक्कन हटाएंगे और ढक्कन हटाने के बाद अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद अच्छे से इसे इस तरीके से चला के इसमें मिक्स कर लेंगे। अदरक और लहसुन का स्वाद इस सब्जी में बहुत अच्छा आता है, आप इसे बिल्कुल मिस मत करिएगा, ज़रूर डालिएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मसाले अच्छे से तेल छोड़ने लगे हैं और अच्छे से भून के तैयार हो गए हैं और टमाटर जो हमने डाला था वो भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो अब है दाल भुनने की बारी, तो चलिए डाल देते हैं ये चना दाल, जिसे हमने पानी छान के अलग कर लिया है और चना दाल को इसमें डाल दिया है। इसे डाल के अच्छे से चलाएंगे और इसे पकाने के लिए भी हमें टाइम चाहिए, तो चना दाल को ढक के पकाते हैं। गैस की फ्लेम को एकदम लो कर देंगे। पाँच से सात मिनट तक इसी तरीके से ढक के छोड़ेंगे और लो फ्लेम पे देखिए चना दाल अच्छे से पक जाती है, यानी नाइन्टी परसेंट यहीं पे कुक हो जाती है और बाकी दस परसेंट सब्जियों के साथ पक जाएगी। तो यहाँ पे देखिए चना दाल हमारी अच्छे से पक गई है, आप देख पा रहे होंगे मसाले भी भुन गए हैं, पूरी किचन में खुशबू आ रही है, गजब का टेस्ट होता है इस सब्जी का। बिल्कुल तरीका सिंपल है पर खाने में बहुत ही मज़ेदार है। अब हम इसमें डाल देंगे torai, जो हमने torai कट करके रखी है उसे डाल देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों सारी torai को हम इसी तरीके से डाल देंगे, ये देखिए। और इस सब्जी में हमें और पानी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो हमारी torai है वो भी ढेर सारा पानी रिलीज करती है। तो ये देखिए यहाँ पे सारी चीज़ों को हमने बहुत अच्छे से मिक्स किया, ढक दिया और लो फ्लेम पे मैंने पाँच मिनट तक इसे ऐसे ही छोड़ दिया था। पाँच मिनट के बाद फिर से हम इस तरीके से चला लेंगे और ये आप देख पा रहे होंगे इसमें पानी भी बहुत सारा दिख रहा होगा, क्योंकि torai है, torai में से पानी निकलता ही है। फिर से हमने ढक दिया पाँच मिनट के लिए। टोटल मैंने दस मिनट तक इस सब्जी को पका लिया है और अब इस तरीके से मिलाएंगे ना तो ये आपस में एकदम से घुल मिल जाती हैं। बहुत अच्छे से पक चुकी है हमारी सब्जी। अब हम इसमें डालेंगे धनिया। तो यहाँ पे बारीक कटी हुई धनिया डाल देते हैं, ये देखिए। और धनिया को अच्छे से मिक्स करेंगे, गैस की फ्लेम को बंद कर लेंगे और गर्मा गर्म सब्जी को करते हैं सर्व। तो मैंने यहाँ सर्व कर लिया है इस सब्जी को, आप देख पा रहे होंगे कलर बहुत ही प्यारा आया है और इस सीजन में torai बड़ी आसानी से मिल रही है। आप इस सब्जी को ज़रूर बनाइएगा, हेल्दी होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनती है ये सब्जी। तो मेरी ये recipe कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और लंच बॉक्स के लिए स्पेशली इस सब्जी को ज़रूर बनाइएगा। और recipe पसंद आए दोस्तों तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपनी फैमिली और फ्रेंड में। मिलते हैं नई recipe में।